तो आपकी जो गाड़ी आवाज करती है की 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 की, तो इसका मतलब क्या होता है, जो आपके टायर हैं वो ज्यादा तेज घूम रहे हैं, उनका आरपीएम बहुत ज्यादा है। हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल, मैं बैठा हूं अपनी BREZZA 2022 के अंदर। तो जो आज की वीडियो का टॉपिक है बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव है, यूजफुल है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से सच में बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलती है। वीडियो बनाने में सच में बहुत मजा आता है जब आप लोग प्यार दिखाते हैं इस तरह से। तो अपना प्यार बनाए रखें और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। कोई भी प्रॉब्लम है आपके ब्रेजा से रिगार्डिंग या किसी भी कार से रिगार्डिंग, मैं हर कमेंट पे रिप्लाई करता हूँ। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो हमारा Traction control system. अब Traction control system होता क्या है, काम कैसे करता है, ऑन कैसे करते हैं, ऑफ कैसे करते हैं, जो हमारा मीटर है इसमें जो इसका सिंबल है वो कहाँ दिखता है, इसको कितना यूजफुल है कितना यूजफुल नहीं है, तो वीडियो को आज पूरा आपको समझाऊंगा। इसके ऊपर कोशिश करूंगा पूरी डिटेल देने की, बट अगर कोई गलती हो जाए तो यार उसके लिए सॉरी पहले से ही। तो यार वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं कि इसका बटन हमें अपनी VXI model के अंदर मिलता है।
A few moments later.
तो चलो देखते हैं कि जो हमारी VXI model है उसमें जो Traction control system का बटन है मिलता कहाँ है। तो हम आते हैं अपने राइट साइड में यहाँ पे चाबी की तरफ, और यहाँ पे हमें मिलता है ये वाला सिंबल। यही होता है हमारा Traction control system का ऑन ऑफ का स्विच। अब इसे ऑन कैसे करना है, ऑफ कैसे करना है, सबसे पहले हम अपने मीटर में आते हैं। मीटर में हमें कुछ भी अभी सिंबल नहीं दिख रहा है, तो मैं अपनी एक बार चाबी को बंद करता हूँ, यहाँ से इंजन को बंद कर दिया, मैंने फिर से यहाँ पे अपना ऑन किया। तो जैसे ही मैं ऑन करूंगा तो यहाँ पे मुझे कोई भी सिंबल नहीं आया दिखा हुआ। तो इसका मतलब गाड़ी जो है वो ऑटोमेटिकली ही Traction control system पे ऑन होती है। कंपनी ने इसके अंदर ऑटोमेटिक करके भेजा है। अगर इसको आपको ऑफ करना है, ऑन करना है, वो कैसे करते हैं, सबसे पहले इसका सिंबल आता कहाँ पे है। तो एक काम करते हैं, मैं इस बटन को दबाता हूं और आप एमआईडी की तरफ देखना। देखो मैंने बटन पे उंगली रख ली है और आप यहाँ पे देखो, अपने मीटर की तरफ देखो, और मैंने इसको लॉन्ग प्रेस किया। जैसे ही मैं इसको 2-3 सेकंड के लिए प्रेस करूंगा तो आप ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पे आपको एक सिंबल बना हुआ आ गया है। इसका मतलब अब आपकी गाड़ी में जो है वो Traction control system ऑफ हो गया है। तो ये तो रहा कि यार ऑफ कैसे करते हैं। अब बात करते हैं कि जो Traction control system है वो काम कैसे करता है। तो Traction control system बेसिकली होता क्या है, ये ग्रिप है एक तरह की जो टायर और रोड के बीच में होती है, उसको वो इंक्रीज करता है, यानी कि आपकी टायर और रोड के बीच में जो ग्रिप है उसको इंक्रीज करता है ताकि आपकी गाड़ी की पकड़ रोड पे अच्छी रहे। आप सपोज करो अपनी गाड़ी को स्टार्ट करते हो, इग्निशन ऑन करते हो, क्लच दबाते हो, गियर लगाते हो और एक्सेलरेट करते हो। जब आप गाड़ी को थोड़ा ज्यादा तेज उठाने की कोशिश करते हो तो आपकी जो गाड़ी आवाज करती है की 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 की, तो इसका मतलब क्या होता है, जो आपके टायर हैं वो ज्यादा तेज घूम रहे हैं, उनका आरपीएम बहुत ज्यादा है और गाड़ी की जो स्पीड है वो कम है। तो ईसीयू क्या करता है, ईसीयू इस चीज को जज कर लेता है फटाफट से, और वो क्या करता है, ब्रेक को कमांड देता है कि भाई इस टायर पे ज्यादा पावर लग रही है, इसको कम करो। तो वो ब्रेक उस तरफ लग जाता है हमारा जिस भी टायर से आवाज आ रही होती है, जिस भी टायर का आरपीएम बहुत ज्यादा होता है।
साथ ही साथ वो एक कमांड अपने उसको भी भेजता है, इंजन को भी, यानी कि थ्रोटल को भी, कि भाई वहां से भी वो उसको पावर कम दे टायर को, यानी कि जो हमारा ईसीयू है वो ब्रेक भी, ब्रेक को भी कमांड करता है और साथ ही साथ इंजन को भी बताता है कि इस टायर पे ज्यादा पावर की जरूरत नहीं है। तो सपोज करो आप एक ऐसी रोड पे जा रहे हो जो बहुत ज्यादा स्लिपरी है, जो डस्टी है, बहुत ज्यादा ग्रेवल्स हैं वहां पे, बजरी टाइप पड़ी हुई है, बहुत ज्यादा स्किड कर सकती है गाड़ी वहां पे। तो आप क्या करते हैं, गाड़ी चला रहे हैं वहां पे, आप, आप अपनी गाड़ी को एक्सेलरेट करते हैं, लेकिन आपकी गाड़ी थोड़ा सा स्लिपरी होने के चांस होती है। तो ईसीयू इस चीज को जज कर लेता है और वो क्या करता है कि ब्रेक को कमांड देता है कि जिस भी टायर का आरपीएम ज्यादा हो रखा है उसको कम करे, और साथ ही साथ वो इंजन को भी एक कमांड देता है कि उस वाले टायर पे ज्यादा पावर ना दे क्योंकि जरूरत नहीं है। तो यार ये काम होता है हमारे Traction control system का, यानी कि वो दो काम करता है। एक तो वो ब्रेक लगाता है जिस भी टायर पे ब्रेक की जरूरत पड़ती है, और साथ ही साथ इंजन को भी कमांड देता है कि उस वाले टायर पे ज्यादा पावर मत भेजो क्योंकि वहां पे जरूरत ही नहीं है। तो इस तरह से क्या होता है कि जो आपकी गाड़ी है वो स्किड होने से बच जाती है और जो आपकी ग्रिप है गाड़ी की रोड के साथ वो बनी रहती है। तो इस तरह से हमारा जो ट्रैक्शन सिस्टम है वो काम करता है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यार कमेंट कीजिए अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है ब्रेजा से रिगार्डिंग या किसी भी कार से रिगार्डिंग, मैं उस पर रिप्लाई करूंगा, जरूर रिप्लाई करूंगा। और यार एक चीज और यार वीडियो बनाने में मेहनत बहुत लगती है, अगर आप देखना चाहते हैं तो देखिए।
तो यार आप देख ही सकते हैं कि कितनी ज्यादा मेहनत लग रही है। मैं कार के अंदर बैठा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, पूरा पसीने पसीने हो गया हूँ। तो यार इस चीज के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता ही है यार। अगर आप इस तरह से प्यार दिखाते हैं ना, वीडियो पर लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो सच में बहुत ज्यादा मोटिवेशन आती है। तो इसी तरह से वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।